Hello my lovely viewers, welcome to my channel Bhook N Cook. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ chicken mandi की रेसिपी जो कि आजकल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी है। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। तो देखिए, chicken mandi बनाने के लिए सबसे पहले हम mandi masala बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने लिया है दो टेबलस्पून धनिया, वन टेबलस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे, वन टेबलस्पून सौंफ ली है, साथ ही मैं बारह से पंद्रह काली मिर्च ऐड कर रही हूँ। नेक्स्ट आठ से दस लौंग ली है और फिर इसमें एक जावित्री भी ऐड करेंगे। साथ ही में मैंने लिए है दो बड़ी इलायची, जो काली इलायची आती है, एक छोटा जायफल का टुकड़ा, आठ हरी इलायची भी ऐड की है, साथ ही में दो से तीन दालचीनी के टुकड़े और एक चक्रफूल। ये सारे ही मसालों को हमने फाइन ग्राइंड कर लेना है, इसका पाउडर बनाकर तैयार करना है। अगर आप इन मसाले को ज़्यादा टाइम के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो हल्का सा इन्हें ड्राई रोस्ट कर लीजिए, उसके बाद इसे ग्राइंड कर लीजिए, जिससे कि इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। तो देखिए, हमने इस तरह का इसका फ़ाइन पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। अब इस मसाले को मैं थोड़ा सा सेपरेट कर लूँगी। दो चम्मच मैंने अलग निकाल लिया है जो हम चावलों में ऐड करेंगे और बाकी का मसाला एक दूसरे बोल में जो हम मैरिनेशन के लिए यूज़ करेंगे। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी बाकी के मसाले, जिसमें मैंने सबसे पहले लिया है कश्मीरी लाल मिर्च, डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है। साथ ही में आधे से एक चम्मच लाल मिर्च भी ऐड कर देंगे, जो नॉर्मल तीखी वाली मिर्च होती है। क्वार्टर चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लीजिए। और साथ ही में दो चम्मच ऐड करूँगी तंदूरी मसाला। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर है तो आप ऐड कर दीजिए या फिर स्किप कर दीजिए। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है, थोड़ा सा फूड कलर ऐड किया है, आधे नींबू का रस और साथ ही में ऐड करेंगे दो चम्मच कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल की जगह आप ऑलिव ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। मसाले को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, सारे मसालों को बहुत अच्छे से कंबाइन कर लेंगे। तो देखिए, अभी ये काफ़ी थिक सा लग रहा है, तो इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए एक चम्मच पानी डाला है मैंने। अच्छे से मिला लेंगे सारे ही मसालों को। और ये मसाला ना सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है इस मंदी में, इस तरह का ये मसाला बना लेंगे। इसके बाद हमने चिकन को इससे मैरिनेट करना है। तो मैंने यहाँ पर एक किलो चिकन लिया हुआ है, इस तरह के बड़े-बड़े पीसेस लिए हैं, क्योंकि मंदी में इस तरह के बड़े-बड़े पीसेस लिए जाते हैं। लेकिन आप चाहें तो इस मंदी को छोटे-छोटे पीसेस के साथ भी बना सकते हैं, टेस्ट सेम रहेगा। और फिर इनमें इस तरह के हम कट्स लगा लेंगे, जिससे कि जब आप मसाला इस पर लगाएंगे तो सारे मसाले चिकन में अच्छी तरह से लग जाते हैं, काफ़ी अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है।
सारे चिकन में कट्स लगाने के बाद जो मसाला हमने बनाया हुआ था, ये सारे मसाले को हम इस पर डाल देंगे और फिर हमने इस पर अच्छे से चिकन पर बहुत अच्छे से मसाज कर देना है, यानी कि ये मसालों को बहुत अच्छे से जो हमने कट्स लगाए थे उसके अंदर अच्छे से फिल कर दीजिए। पूरे चिकन को अच्छे से कवर कर दीजिए, बहुत अच्छे से मैरिनेट कीजिए। इसका फ्लेवर चिकन के अंदर बहुत ज़बरदस्त आता है। तो देखिए हमने सारे मसाले लगा दिए हैं। अब हमने चिकन को कम से कम एक घंटे के लिए रेस्ट देना है ताकि मसालों का फ्लेवर इसके अंदर आ जाए। और फिर एक घंटे के बाद हमने इसे हल्का सा फ्राई करना है, जिसके लिए मैंने ऑयल ऐड किया है हाफ कप। और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है, चिकन के पीसेस को हम इसमें ऐड कर देंगे और दो मिनट के लिए मैं इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करूँगी ताकि जो भी मसाले हमने लगाए ये सेट हो जाए। और फिर अगले चार मिनट के लिए इसे हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो जैसे ये एक साइड से फ्राई हो जाते हैं, इसे पलट कर हम दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे। इसे भी हमें लो फ्लेम पर ही चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करना है, क्योंकि हमने काफ़ी बड़े बड़े से पीसेस लिए हैं तो ये थोड़े से टेंडर होने में, गलने में टाइम लगते हैं। तो देखिए हमने दोनों ही साइड से चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई किया हुआ है। अब फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और चेक कर लेते हैं। तो देखिए इस पर अच्छा सा कलर आ चुका है, ये फ्राई भी हो चुके हैं दोनों साइड से और चिकन अच्छे से टेंडर हो गया है। निकाल लेंगे चिकन को। तो देखिए दोनों पीसेस को हमने निकाल लिया है और जो बाकी के पीसेस है उसे भी हम ऐड कर लेंगे। इन्हें फ्राई होने देते हैं, तब तक हम जाते हैं तहारी की तैयारी में, जिसके लिए एक दूसरे बर्तन में मैंने हाफ कप ऑयल ऐड किया है और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है इसमें हम प्याज ऐड कर लेंगे। दो मीडियम साइज़ के प्याज मैंने इस तरह से स्लाइस करके ऐड किए हैं। साथ ही में चार से पाँच हरी मिर्च और दो दालचीनी के टुकड़े लिए हैं। अच्छे से फ्राई कर लेंगे प्याज को। हमें थोड़ा सा कलर चेंज होने तक फ्राई करना है, तो दो से तीन मिनट में आप देखेंगे कि प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो एक से डेढ़ चम्मच के बराबर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और साथ ही में जो हमने मसाला निकाल कर रखा हुआ था mandi masala, दो चम्मच mandi masala ऐड किया है। नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर मिला लेंगे इसे अच्छे से, बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फ्लेम को लो रख के ही करना है क्योंकि इसमें मसाले जल सकते हैं इस स्टेज पर। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे तो जो mandi masala का जो पानी बचा हुआ था, मसाला बचा हुआ था, वही मैंने ऐड किया है। अब इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लीजिए ताकि मसालों का कच्चापन ना रहे। और देखिए फिर जैसे ये मसाले अच्छे से भुन जाते हैं, इसमें मैं ऐड कर दूंगी एक लीटर के बराबर पानी। साथ ही मैं इसमें एक सूखा नींबू ऐड कर रही हूँ, जो नींबू सूख जाता है ना वो ऐड कर दिया है। और इसमें थोड़े से धनिया पत्ते भी ऐड किए हैं। स्टर कर लेंगे एक बार और पानी में एक अच्छा सा उबाल आने के लिए इसे छोड़ देते हैं।
पानी में जैसे ही उबाल आ जाता है, इसके बाद ही हमने इसमें चावलों को ऐड करना है। मैंने यहाँ बिरयानी राइस लिए हुए हैं, जो लंबे लॉन्ग ग्रेन राइस आते हैं, उसे मैंने आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। दो से तीन बार अच्छे से वॉश करने के बाद सारे चावलों को ऐड कर लेंगे, अच्छे से स्टर करेंगे और फिर इस पर ढक्कन लगाकर हमें पाँच से छः मिनट के लिए कुक होने देना है। तो देखिए चावल अच्छे से कुक हो गए इसमें, लेकिन अभी थोड़ा सा मॉइस्चर है, थोड़ा सा पानी रह गया है। अभी ये पूरी तरह कुक नहीं हुए हैं, अभी थोड़ा हमें इसे चिकन के साथ भी कुक करना होगा। तो ऑलमोस्ट ये 80% कुक्ड है। अब इस स्टेज पर जो हमने चिकन फ्राई करके रखा हुआ था, सारे चिकन को हम इसमें ऐड कर देंगे, जिससे कि चिकन का फ्लेवर चावलों में आ जाए और चावलों का फ्लेवर चिकन में आ जाएगा। नेक्स्ट एक फॉइल पेपर रख देंगे या फिर एक कटोरी रखकर इस तरह से कोयला रखेंगे, जिससे कि इसमें थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर भी आ जाएगा। ऑयल या घी डाल दीजिए और फिर इसे कवर करके हम अगले पाँच मिनट के लिए दम के लिए रख देंगे। पाँच मिनट के बाद इसे ओपन करके चेक कर लेंगे तो देखिए हमारी ये मंदी बनके तैयार हो चुकी है। चिकन को साइड में हटा लेंगे और फिर इसे सर्व कर लेंगे। तो जिस तरह से रेस्टोरेंट वगैरह में सर्व किया जाता है, ठीक उसी तरह से हमने इसे सर्व कर लेना है। तो आज की ये जो मंदी की रेसिपी है, हमने इसे अपने Indian style में बनाया हुआ है, क्योंकि जो अरेबियन डिश है ये, तो वहाँ पर ज़्यादा काफ़ी सारे मसाले स्पाइसी नहीं खाए जाते हैं, जो गरम मसाले होते हैं उसका यूज़ ज़्यादा किया जाता है। तो हमारे इंडियन टेस्ट बड्स को वो काफ़ी फीका फीका सा लगता है, इसलिए हमने इसे अपने तरीके से थोड़ा सा बनाया है। तो देखिए हमारी ये chicken mandi बनके तैयार हो गई है। थोड़े से इस पर ड्राई फ्रूट्स मैंने फ्राई करके ऐड किए हैं, काजू बादाम और किशमिश लिया हुआ है, थोड़े से फ्राइड अनियंस ऐड किए हैं, थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे। और ये लीजिए हमारी बहुत ही ज़बरदस्ती जो इंडियन टेस्ट बड्स को सूट करेगी उस टाइप के हमने ये chicken mandi अपने इंडियन मसालों के साथ बनाकर तैयार की है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अमेजिंग बनके तैयार होती है। तो किसी भी स्पेशल ओकेजन के लिए या eid dawat के लिए आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो के नीचे जो रेड सब्सक्रिप्शन का बटन है उसे क्लिक कर दीजिए। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ। Till that time, bye bye and take care.